नमस्कार दोस्तों, अगर आप भी अपने pf का पूरा पैसा निकालना चाहते हैं ना, तो आपने बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किया है। जी हाँ, यकीन मानिए ये एक वीडियो ही आप सभी pf मेंबर्स के लिए काफ़ी होने वाली है अपने pf का पूरा पैसा निकालने के लिए। कोई और दूसरी वीडियो आपको देखने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि इस वीडियो में आप सभी pf मेंबर्स को pf का पूरा पैसा निकालने के 2025 के सबसे नए और आसान तरीके के बारे में बताने वाला हूं कि आप किस तरीके से घर बैठे अपने pf का पूरा पैसा निकाल सकते हैं, वो भी केवल दो मिनटों के अंदर। अब आपको बता दूं कि पूरा पैसा मतलब क्या। पूरा पैसा मतलब कि आप किस तरीके से अपने pf का पैसा निकाल सकते हैं, उसी के साथ साथ आप किस तरीके से अपनी पेंशन का पैसा निकाल सकते हैं, और उसी के साथ साथ आप किस तरीके से अपने इंटरेस्ट का पैसा निकाल सकते हैं, यानी ब्याज का पैसा आप कैसे निकालना है, उस बारे में भी इसी वीडियो में मतलब कंप्लीट जानकारी देने वाला हूं। इससे ये तो पता लग ही गया होगा कि आप लोगों को pf का पैसा निकालने का बिल्कुल लेटेस्ट मानी सबसे नया और आसान तरीका बताने वाला हूं इस वीडियो में। चलिए फटाफट शुरू करते हैं इस वीडियो को।
वक्त आप लोग देख सकते हो कि हम लोग EPFO यानी pf की ऑफिशियल वेबसाइट पर आ चुके हैं। वेबसाइट का जो लिंक है वो आप लोग को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, जिस पे आप क्लिक करोगे तो आप डायरेक्टली इस वेबसाइट पर आ जाओगे, ठीक है ना। आप सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि आपको पैसा निकालने के लिए करना क्या है, लेकिन इससे पहले आपको बता दूं कि ये सारा का सारा प्रोसेस आप अपने मोबाइल फ़ोन से भी कर सकते हो, ज़रूरी नहीं है कि आप लैपटॉप से ही करो, ठीक है ना, कोई ज़रूरी नहीं है। तो अब यहाँ पर देखिए आपको करना क्या है, आपको सिंपली अपना यहाँ पर uan Number डालना है, उसके बाद यहाँ पर अपना पासवर्ड डालना है, और जो कैप्चा दिया हुआ है हमें सिंपली यहाँ पर नीचे कैप्चा के दिए हुए बॉक्स में इसे सिंपली फिल कर देना है, और फिल करने के बाद सिंपली नीचे दिए हुए साइन इन के बटन पर क्लिक कर देना है। और अगर आपके पास uan Number नहीं है, आप uan Number निकालना चाहते हो तो वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा कि आप किस तरीके से अपने मोबाइल फ़ोन से uan Number निकाल सकते हो और उसका पासवर्ड किस तरीके से बनाना है, उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। दोनों ही वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए फटाफट मैं यहाँ पर डिटेल्स फिल करके सिंपली साइन पर क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो कि सारी की सारी डिटेल्स है मैंने यहाँ पर फिल कर लिया है। अब सिंपली हम नीचे दिए हुए साइन इन के बटन पर क्लिक कर देते हैं। चलिए मैं साइन के बटन पर क्लिक करता हूँ। साइन पर क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग होगा, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पर आप देख सकते हो लोडिंग पूरी होते ही हमारे सामने यहाँ पर एक इंटरफेस आ चुका है लॉगिन सेकंड फैक्टर ऑथेंटिकेशन का। अब यहाँ पर होता है कि जो भी हमारा आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है, pf मोबाइल नंबर लिंक है, उस पर एक वन टाइम पासवर्ड यानी ओटीपी गया है, तो वो ओटीपी हमें यहाँ पर फिल करना है, उसके बाद कैप्चा फिल करना है और सिंपली सबमिट पर क्लिक कर देना है। चलिए फटाफट मैं यहाँ पर सारी की सारी डिटेल्स डाल के सबमिट पर क्लिक करता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ। ओटीपी फिल कर दिया है। अब सिंपली मैं यहाँ पर नीचे दिए हुए सबमिट के बटन पर क्लिक कर देता हूँ। चलिए मैं सबमिट पर क्लिक कर देता हूँ। सबमिट पर क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो यहाँ पर सक्सेसफुली हम pf की वेबसाइट में लॉगिन हो चुके हैं और यहाँ पर हमारे सामने एक अलर्ट आ चुका है। हमें सिंपली इस पर लेटर पे क्लिक कर देना है या फिर कट पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं कट कर देता हूँ। कट पे क्लिक करने के बाद अब देखिए सबसे ज़रूरी चीज़ जो कि सभी pf मेंबर्स के लिए, जहाँ पर pf मेंबर्स कंफ्यूज होते हैं, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, मैं आपको सिंपली निशान लगा के बताता हूँ। आपके सामने यहाँ पर आप देखिए कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको देखने को मिलता है। हमारे सामने यहाँ पर पांच ऑप्शन आते हैं। जो पांचवा ऑप्शन है ना, यहाँ पर आप देखिए ऑनलाइन सर्विसेज का। उससे पहले मैं आपको बता दूं, बहुत से pf मेंबर्स कंफ्यूज होते हैं कि भाई साहब हमारे सामने ऐसा इंटरफेस नहीं आ रहा, तो मैं आपको बता दूं डेस्कटॉप मोड में डाल लेना, क्रोम पे जाके आ जाएगा। तो हमें सिंपली यहाँ पर पांचवें ऑप्शन ऑनलाइन सर्विसेज पे यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने निशान लगा दिया, हमें सिंपली इस पर क्लिक करना है।
इस पर क्लिक करने के बाद हमारे सामने दोबारा यहाँ पर चार ऑप्शन आएंगे। तो हमें सिंपली यहाँ पर पहला जो ऑप्शन है ना, यहाँ पर आप देखिए जो पहला ऑप्शन है क्लेम फॉर्म 31 19 10 C 10 D, हमें सिंपली इस पर क्लिक करना है। चलिए फटाफट मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद आप लोगों से मिलता हूँ, ठीक है ना। इस पर क्लिक करते ही यहाँ पर थोड़ा सा लोडिंग होगा, आपको वेट। यहाँ पर आप लोग देखिए लोडिंग पूरी होते ही हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो लिखा हुआ है ऑनलाइन क्लेम फॉर्म 31 19 10 C 10 D। इन सभी फॉर्म्स के बारे में मैं आगे चल के आपको वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। अब यहाँ पर देखिए काम की बात करते हैं। यहाँ पर हमारे सामने एक ऑप्शन आता है एंटर बैंक अकाउंट नंबर का। तो हमें करना क्या है कि जो भी बैंक की यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिस भी बैंक की हमारी यहाँ पर केवाईसी हो रखी है, जो भी हमारा बैंक हमारे pf में लिंक है, उसका हमें यहाँ पर सिंपली अकाउंट नंबर फिल करना है, ठीक है ना। यहाँ पर अकाउंट नंबर फिल कर देना है और अकाउंट नंबर फिल करने के बाद लेकिन ध्यान रहे कि बैंक अकाउंट नंबर हमें केवल वही फिल करना है जो भी हमारे pf से लिंक है। और अकाउंट नंबर फिल करने के बाद हमें सिंपली वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। तो चलिए फटाफट मैं यहाँ पर सारी की सारी डिटेल्स फिल करके वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं अकाउंट नंबर मैंने फिल कर दिया है। अब मैं सिंपली यहाँ पर वेरीफाई पे क्लिक करता हूँ। वेरीफाई पे क्लिक करते ही हमारे सामने दो ऑप्शन आएंगे, येस और नो का। यहाँ पर हमें सिंपली येस पे क्लिक कर देना है। चलिए मैं येस पे क्लिक कर देता हूँ। येस पे क्लिक करते ही हमारे सामने नीचे की तरफ आप देखिए, मैं आपको निशान लगा के दिखाता हूँ, एक नया ऑप्शन आता है प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम का। तो हमें सिंपली इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते ही दोबारा लोडिंग होगा, तो हमें यहाँ पर थोड़ा सा वेट करना है। लोडिंग पूरी होते ही सबसे ज़रूरी चीज़, अब यहाँ पर आप देखिए हमारे सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है जहाँ पर लिखा है please choose claim form type PF withdrawal, PF advance, pension withdrawal. तो मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि आपके pf में तीन तरह के पैसे होते हैं, ठीक है ना। अभी मैं आपको निशान लगा के अच्छे से समझाता हूँ। मैं यहाँ पर आपको दोबारा निशान लगाता हूँ। तो यहाँ पर तीन तरह के पैसे होते हैं। पहला जो होता है वो होता है, यहाँ पर आप देखिए, एक तो होता है pf एडवांस। pf एडवांस मतलब होता है फॉर्म नंबर 31, जब हम आ, किसी भी कंपनी में काम करते हुए यानी बिना कंपनी में रिजाइन दिए ही अपने pf का पैसा निकाल सकें, उसे कहते हैं pf एडवांस। तो pf एडवांस का मतलब आपको समझ आ गया। लेकिन हमें क्या निकालना है भैया, हमें यहाँ पर कंपनी छोड़ने के बाद अपना pf का पूरा पैसा निकालना है, फुल एंड फाइनल, यानी 19 और 10C। अभी आपको अच्छे से समझाता हूँ। तो यहाँ पर नीचे की तरफ ऑप्शन आएगा I want to apply for का, इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो हमारे सामने यहाँ पर चार फॉर्म्स खुल के आते हैं। कौन कौन से मैं आपको बताता हूँ। पहला online PF withdrawal form 19। Form 19 का मतलब होता है आपके pf का employee share plus employer share, यानी आपका जितना पैसा कटा है प्लस आपकी कंपनी का जितना पैसा कटा है, ठीक है। उसके बाद फॉर्म 10C, फॉर्म 10C मतलब पेंशन का पैसा होता है जो कि सरकार द्वारा हमें अपने pf में दिया जाता है, ठीक है ना। उसके बाद फॉर्म 10C स्कीम सर्टिफिकेट होता है। उसके बाद pf एडवांस 31, जो कि मैं आपको बता चुका हूँ कि भैया कंपनी में काम करते हुए यानी बिना कंपनी छोड़े ही pf का पैसे निकालने को फॉर्म नंबर 31 यानी एडवांस फॉर्म कहा जाता है। तो हमें सिंपली अपना pf का पूरा पैसा निकालना है, तो मैं यहाँ पर सिंपली फॉर्म 19 पर क्लिक कर दूंगा। पूरा पैसा मतलब अपना पैसा, समझ रहे हो ना, employee share plus employer share. और जो यहाँ पर टेन सी का ऑप्शन आएगा तो इसका मतलब यहाँ पर हम पेंशन का पैसा निकाल सकते हैं। समझ आया आपको फॉर्म 19 और टेन सी का मतलब। तो मैं यहाँ पर सिंपली फॉर्म 19 पे क्लिक करता हूँ। अब बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा कि यहाँ पर क्या होगा। यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिलता है, यहाँ पर आप देखिए अपलोड फॉर्म 15 जी का। अब इसका क्या मतलब होता है, बिल्कुल ध्यान से सुनिएगा कि कोई भी अगर pf मेंबर है और उनके pf में employee share plus employer share मिला के पचास हज़ार या employ share plus employer share यानी ई ई बैलेंस और ई आर बैलेंस दोनों मिला के पचास हज़ार या फिर पचास हज़ार से ज़्यादा होता है तो उन्हें फिफ्टीन जी फॉर्म भरना होता है। बाकी फिफ्टीन जी फॉर्म कैसे भरना है उस वीडियो का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और एक चीज़ आपको बता दूं कि आप पेंशन का पैसा आ, फॉर्म भरते हो ना तो आपको फिफ्टीन जी फॉर्म की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि पेंशन का आ, जो पैसा होता है वो नॉन टैक्सेबल होता है, उस पर टैक्स डिडक्ट नहीं होता है। समझ आया आप लोगों को? तो यहाँ पर देखिए फिफ्टीन जी फॉर्म किस तरीके से भरना है उसकी कंप्लीट जानकारी के वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Is that clear? अब नीचे की तरफ एक ऑप्शन आता है जहाँ पर pf मेंबर्स कंफ्यूज होते हैं एम्प्लॉय एड्रेस पे, जहाँ पर लोग कहते हैं कि सर हमें यहाँ पर एड्रेस कौन सा डालना है, अपने आधार कार्ड वाला या फिर कोई सा भी। तो मैं आपको बता दूं आप यहाँ पर कोई सा भी एड्रेस डाल सकते हो, इट डजेंट मैटर, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो यहाँ पर आपको सिंपली अपना विलेज डालना है, यहाँ पर पोस्ट ऑफिस डालना है, यहाँ पर अपना स्टेट, यहाँ पर अपने डिस्ट्रिक्ट, यहाँ पर सिटी और यहाँ पर अपना पिन कोड। और सिंपली नीचे की तरफ आप आएंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन है upload scan copy of chequebook और पासबुक। अब यहाँ पर pf मेंबर कंफ्यूज होते हैं, बोलते हैं भैया आप तो बता रहे थे कि pf का नया अपडेट आया है जहाँ पर चेकबुक पासबुक लगाने की जरूरत नहीं है। तो मैं आपको बता दूं कि वो अपडेट कुछ चुनिंदा लोगों के pf में नहीं आया है, तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। अगर यहाँ पर ऑप्शन आएगा हमारे pf में आ, क्या कहते हैं पासबुक या चेकबुक लगाने का, तो हम लगाएंगे क्योंकि हमारे पास है, वरना नहीं लगाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आता है तो अच्छी बात है, नहीं आता तो भी अच्छी बात है, ठीक है जी। तो यहाँ पर आपको सिंपली अपना पासबुक या चेकबुक चूज फाइल पे क्लिक करके लगा देना है। और ध्यान रहे, मैं आपको अभी एक ज़रूरी चीज़ और बताऊंगा। यहाँ पर आप देखिए नीचे की तरफ अगर आप यहाँ पर आएंगे तो यहाँ पर आप देखिए आप जो भी लगाओगे, पहले तो आप यहाँ पर I agree पे क्लिक करना है। I agree पे क्लिक करने के बाद सिंपली यहाँ पर सारी की सारी डिटेल्स फिल करनी है। चलिए मैं सारी डिटेल्स फिल कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हो सारी की सारी डिटेल्स मैंने यहाँ पर फिल कर दी है ताकि सब कुछ मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। और एक चीज़ और, आप यहाँ पर व्यू पे क्लिक करके देख जरूर लेना कि आपने पासबुक चेकबुक ठीक लगाई है या फिर गलत लगाई है। और एक चीज़ और, यहाँ पर जो भी आप अपलोड करोगे पासबुक या चेकबुक, उसका साइज मिनिमम सौ के बी और मैक्सिमम पाँच सौ के बी के बीच में होना चाहिए। इसका साइज नहीं बनाना तो बताना। उसके बाद I agree पे क्लिक करने के बाद गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करना है। अब इससे होगा ये कि जो भी हमारे pf में यहाँ पर आप देख सकते हैं आधार कार्ड में मोबाइल नंबर लिंक है प्लस हमारे pf में लिंक है, उस पर ओटीपी गया, वो ओटीपी फिल करने के बाद validate OTP and submit claim पे क्लिक करना है। चलिए फटाफट मैं यहाँ पर सारी की सारी ओटीपी फिल करता हूँ, उसके बाद मिलता हूँ, ठीक है ना आपसे। यहाँ पर आप देख सकते हो जो ओटीपी है मैंने फिल कर दिया। अब हम सिंपली यहाँ पर validate OTP and submit claim form पे क्लिक करते हैं। यहाँ पर क्लिक करते ही लोडिंग हो रहा और लोडिंग होते ही आप देख सकते हो हमारे सामने जो हमारा फॉर्म है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। यहाँ पर लिखा है OTP has been verified, e KYC updated and PF final withdrawal claim form successfully at unified portal, please click here. अब यहाँ पर क्लिक here पे क्लिक करते ही आपके सामने आप लोग देख सकते हो, मैं यहाँ पर आपको दोबारा दिखाता हूँ, आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस आएगा कि भैया हमारा जो pf का क्लेम है वो सक्सेसफुली pf पोर्टल पर सबमिट हो चुका है। समझ आ गया आप लोग को बिल्कुल अच्छी तरीके से, आपको सब कुछ बिल्कुल अच्छे से समझा दिया। अब पेंशन के बारे में बताता हूँ। दोबारा हमें ऑनलाइन सर्विसेज पे आ जाना है, ठीक है ना।
ऑनलाइन सर्विसेज के ऑप्शन पे हमें दोबारा क्लिक करना है, दोबारा क्लेम फॉर्म 19 10 सी 10 डी पे क्लिक करना है। अब सेम इंटरफेस हमारे सामने पहले की तरह आएगा, तो हमें यहाँ पर सेम अपना बैंक अकाउंट नंबर दोबारा फिल करना है, ठीक है। अकाउंट नंबर फिल करने के बाद वेरीफाई पे क्लिक करना है। जल्दी जल्दी इसलिए बता रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए, ठीक है ना। सेम चीज़ बता रहा हूँ, टाइम वेस्ट होगा। अब दोबारा येस पे क्लिक करने के बाद वैलिडेट एंड सबमिट पे क्लिक करना है, ठीक है ना। यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करते ही थोड़ा सा लोडिंग होगा, वेट करना है। अब यहाँ पर हमारे सामने दोबारा वही इंटरफेस आ चुका है। अब यहाँ पर हमें कुछ नहीं बदलना। पहले हमने यहाँ पर अपना pf का पैसा फॉर्म 19 के लिए भरा था, अब यहाँ पर हम पेंशन का पैसा निकालना चाहते हैं तो हम सिंपली फॉर्म 10 सी पे क्लिक कर देंगे। 10 सी पे क्लिक करते ही आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर आप देखिए, मैं यहाँ पर सिंपली फॉर्म 10 सी यानी पेंशन पे क्लिक कर देता हूँ, ठीक है ना। यहाँ पर आप देखिए फॉर्म 10 सी पेंशन पे क्लिक करते ही दोबारा हमारे सामने सेम इंटरफेस आएगा। अब दोबारा से हमें यहाँ पर सेम जो भी हमने एड्रेस भरा था वो एड्रेस भरना है, ठीक है ना। उसके बाद दोबारा से हमें यहाँ पर अपनी पासबुक या चेकबुक की कॉपी लगानी है, ठीक है। और उसके बाद मतलब आप देख सकते हैं कि पहले की तरह ही सेम इंटरफेस है, कुछ भी टाइम वेस्ट करने वाली बात नहीं है यहाँ पर। उसके बाद दोबारा I agree पे क्लिक करना है और जैसे ही आप गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करोगे तो गेट आधार ओटीपी पर क्लिक करते ही दोबारा आपके मोबाइल नंबर पर ओटीपी जाएगा। वो ओटीपी आपको यहाँ पर फिल करना है सारी डिटेल्स फिल करने के बाद, और दोबारा आपको यहाँ पर validate OTP and submit claim form पे क्लिक कर देना है, तो आपका जो फॉर्म है वो दोबारा यहाँ पर भर जाएगा। तो पेंशन का पैसा कैसे निकालना है उसके बारे में भी मैंने आपको बता दिया, और pf का पैसा किस तरीके से निकालना है उसके बारे में भी मैंने आपको बिल्कुल अच्छे से सब कुछ समझा दिया है। अब देखिए, जो भी तरीका मैंने इस वीडियो में आप सभी pf मेंबर्स को pf का पूरा पैसा निकालने के और पेंशन का पूरा पैसा निकालने के बारे में बताया है, उसको लेकर अगर आपके हमने कोई क्वेश्चन, डाउट, सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना, मैं आपको जल्दी से जल्दी आंसर जरूर करूंगा, रिप्लाई जरूर करूंगा। आप जरूरी चीज़ मैं आपको बता दूं कि हमारी खुद की pf की कंसल्टेंसी एजेंसी है, जहां पर अगर आपको अपने pf का कोई भी काम करवाना हो, चाहे pf का फॉर्म भरवाना हो, चाहे केवाईसी करानी हो, चाहे करेक्शन करवाना हो, चाहे रिजाइन डेट अपडेट करवानी हो, चाहे फादर नेम अपडेट करवाना हो, कोई भी काम करवाना हो, तो ए टू जेड काम हम बिल्कुल लो प्राइस, कम प्राइजेस में करते हैं और बिल्कुल जेन्युइन काम करते हैं। ऐसा नहीं कि बड़ी बड़ी बातें बोल के बस आपको आप कह सकते हैं कि आपके पैसे लूटे, ठीक है ना, ऐसा नहीं है। अगर आपको कोई भी काम pf का करवाना हो तो आपको हमारा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Contact Number मिल जाएगा, आप हमसे कॉन्टैक्ट करके कनेक्ट करके काम करवा सकते हैं। धन्यवाद दोस्त।